हेलो वर्यवान वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल जिक एडिटोरियल तो आज हम करेंगे क्रास एट के साइन्स का चैप्टर शिक्स तैट इस कंबश्यन अन फ्लेम जिसमें आज का हमारा टॉपिक है वाट इस कंबश्यन कंबश्यन क्या होता है लेकिन उससे पहले जो मे काईन के क्या करते हैं फ्यूल यूज करते हैं अपने गरों में इंडर्स्ट्री स्वेरास में गाड़ियां चलाने के लिए क्या आप कुछ फ्यूल के नाम बता सकते हो जो आप गरों में यूज करते हो हम यूज करते हैं काउडन जो गाउं में यूज किया जाता है वह वह आपका काम काम केता है भूम कि KROCYNA на जो स्टोब होता वह भी आपका क्या है few है नाक्स आपका पूछे है कि Less isшिंए लिए बादी वूंचा को और सॉट हम जाते हैं तो कॉली हो गया आपका प्रिखाए जानते हैं कि व्हारा ये नाया है जालते हैं कि कैंडल कंडल के बारे में कैंडल कैसे जलती है तो क्या difference होती है burning of candle में वह burning of fuel जैसे की कोईले में कोईले के जलने में और candle के जलाने में क्या फर्क है इसी से रेट हमारा आज का फर्स टॉपिक है तैट इस वाट इस कमशन जो आज हम डिसकस करने वाले हैं वस्ट अपर कमशन क्या है आपको याद होगी जो हमने क्लास सहमत में डिसकस की है कि burning of magnesium ribbon जो परफार्म की थी अपने क्लास सहमत में एक्टिविटी वाहर के हमने सीखा था कि जब magnesium जो है वो burn करता है जलता है तो क्या बनाता है magnesium oxide बनाता है वो जब जलता है तो heat और light दोनों produce होते हैं जैसे कि आपको यहाँ पे figure में दिखाया गया है यह burning है कि इसकी magnesium की देखी heat और light दोनों produce हो रहे हैं आपे तो हम perform कर सकते हैं similar activity इसके साथ कोई और fuel ले लिए जैसे कि charcoal की बात बोली है तो आप क्या observe करोगे आप पाइंट करोगे कि charcoal जो है वो जलेगा कि वो कोईला जलता है चार्कुल भी उसके पार्ट है तो वो भी burn करेगा air में और produce करेगा carbon backside heat and light इस तरह से charcoal भी आपका क्या हो गया fuel हो गया तो chemical process जिसमें substance react करता है oxygen के साथ और क्या produce करता है heat produce करता है उस process को हम बोलते हैं combustion means वो chemical process in which a substance react with oxygen to give off heat is called combustion जिसमें substance जब चलता है oxygen के साथ रेक्ट करता है और heat produce होती है तो उसे हम कहते है combustion और वो substance जो undergo combustion होती है जिसके कारण combustion होती है जो जलता है उसे हम बोलते है combustible जैसे यहां पर charcoal था तो charcoal इसे combustible substance और इस है combustible substance को हम fuel घयाने को पैट्रोल डीजल यह आपके combustible substance है और इन्हें हम फियूल भी कहते है है फ्यू लाप का वो सकता है जैसे की कोल च다면 होगे अब लेक्र्म घाथ की हो सकती है जैसे की सब्सक्राइक होता लायट बी प्रडूस होती ह redo सकता है जैसे के और नो वह सकता है जैसे कि और कोसी मेर्डियूस नहीं होता लेकिन इसमें से light का glow आता है, candle आते हो तो flame आता है, gas, LPG gas को जिलाते हैं तो इसमें से flame आता है, light heat दोनों आ रहे होते हैं, तो इसमें मैंगनेशिम और चार्कुल दोनों के हैं आपके combustible substance है, simple way में कहा जाए तो जितने वे आपके fuel होते हैं, वो सब क्या होते हैं, combustible substance होते हैं, इससे लेकर आपको यहां पर एक activity दीगी है, आपने क्या करने हैं, कुछ materials लेंगे, straw होगे, आपका straw आपको पता है, सूखी गास बोल सकते हो, जब बूसा जिसको बोलते हो, आप match stick ले सकते हो, कैरोसी नायर ले सकते हो, paper, iron nails, stone pieces, glass यह सब चीज़े आपने ल लाना है, अगर combustion हुई, तो उस material को हम रखेंगे, combustible वाले column में, otherwise हम उसके क्या बोलेंगे, non-combustible, और यह सारा आपने data, कहां पर फिल करना है, आपने table 6.1 में, अब सबसे पहले देखें, बात है, बूड की, तो बूड तो जलता है, तो हम रूड कहां पर आएगा, combustible की का ईगा, और हम फूणकी का bus, यह सारा आपका, तो स्टै का आएगा असटे नहीं है, वह नान चमपरस्टै का आएगा, तो उड़ का हम पर दाना नहीं है, लपीजी गैस नहीं थी, CNG नहीं हैं वो सब भी क्या हैं आपके combustible substance है चलिए investigate करते हैं conditions इसके under combustion होती है योगि combustion जलना किसी चीज़ का ऐसे ही नहीं हो जाता उसके लिए कोई न कोई conditions होती है जो क्या चाहिए जो कि necessary होती है तो condition को समझाने के लिए यहां पे हमें एक activity दीगी है इसके तुरू हम समझेंगे कोई conditions है जो necessary है for combustion तो उसके लिए आपको फर्स यहां पर activity 6.2 दीगी है आपने क्या करना है fix करना है एक light candle को table और put करना है glass chimney को candle की ऊपर जासे कि यह दिखिए glass की chimney को ऊपर रखा हुआ है और यहां पर रखना है few wooden blocks रखना है इस तरीके से कि air उसमें enter हो जाए देखिए इसको भी simple table के साथ है इसको भी simple table के साथ यहां पर देखिए wooden block रखे हैं इस तरह से टाच किया कि नेचे से यहां से air जो है वो एंटर कर सके कहां तक केंडल तक मूँ सके तो अब्जर्व करना है आपने कि क्या होगा flame को उसके बाद आप रिमूव कर दिजी इन ब्लॉक्स को कर दिए हैं और आपने कहा करना है चिमनी जैसी है वैसे ही रहने देनी है उपर से open ही अगेन उब्जर्व किजिए flame फाइनली आप कहा किजिए glass plate रखे चिमनिंग के उपर जैसा कि यहां पर फेगर आपनी 6C में 6.2 की C में देखिए यहां पर दिये गया है उपर से भी चि ले शुलिए इसरे में देनी ऊंकिक तिए रहा है वहां पर आपका फ्ली कर रही यहां था यहां फान्स वाल अप्लीलंग फ्लिक्रिंग D लेकिन यहां पर बिल्कुल ही जहाँ पुझ गी करें दिए पदा कि में कमबर्शन में57 मेंने हैं receivers प्रोडियूस कर रहा था यह सी में तो बिल्कुल एर एंटर हुई नहीं तो इसलिए केंडर भी क्या हो गई और वो जली नहीं इसका मतलग कंबस्षन के लिए आपके कौन से कंडिशन होना जरूरी है यह जो है वो नैसेसरी है यहां पर नेक्स आपको फिस यहां पर एक्टि प्लास्टिक जार के साथ तंबलर के साथ जांग ट्रांस्पिरेंट प्लास्टिक जार के साथ आप क्या उफजर्व करोगे क्या चार्कुल जो है वो बर्निंग करना थोड़े दिर के बाद जो है वो बंद हो जाएगी आप सोचते होगी क्यूं स्टॉप क्यूं होगी उसक तो उस परसन को कवर किया जाता है यह सुना होगा कि आग से बचाने के लिए क्या करते हैं तो आग से बचाने के लिए उसे आदमी को क्या किया जाता है इसके यहां पर पिचर में भी रिखा मैस्टिक पर नहीं छती कि वहारी है जाते हैं मैस्टिक पर आपने वहां नहीं आजगा तो तन से में को पर जहना शुरू हो जाता है तो अगर आप पीस एक बुड का लोगे और एक मैस्टिक को जबागे लाओगे तो क्या वोड जलेगा नहीं वो नहीं जलेगा तो क्यों आप यूज करते हो पेपर का यूज करते हो तो क्यों होता है सिंपली जैसे हम पेपर को आग लगा लेते हैं तो वूड को आग क्यों नहीं लगती है आपने फॉरस्ट फायर के बार में सुना होगा कि वह जंगल में बोलते हैं आग लग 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 है तो चीज एक्सपीरियंस है कि आपको यह नहीं बता रहे है कि अलग अलग सबस्टेंस कोई भी सब्स्टेंस आग को पकल लेता है उसे हम कहते हैं इगनिशन टेंपरेचर पर आप ऐसे चोड़ दो कहीं भी माचिस की तीली आगे पीछे जलाओंगे पूर नहीं जलेगा जब तक आप उसके नहीं लेकिन जाओंगे लेकिन एल्पीजिक गैस को खुला चोड़ द करती है बन करते हैं किसी मैच वाक्स की इस एक साइब जब रख करते हैं तब चाके वह बन होती है कि उसको इतना टैंपरेचर चाहिए ठाकी बन कर सके ठीक है अधरवाइस वह खुद बहुकुद तो नहीं करेंगी वह यहां से हमने पीस ही कि जो कंबस्टिव सब्स्ट्रा चलते हैं तब तक तक टैम्प्रेचर उनका कम होगा कि इगनेशन टैमप्रेचर अगर कोई चीज 60 निगरी साइल्सिस पर जलती है तो रूम टैमप्रेचर का 20 नहीं जली आपने देखा होगा तो कुकिंग ओयल जो होता है वो कैच करता है अगर आपने फ्राइं पैर को बड़ी देर तक बर्निंग स्टोफ पे रखे कई बूल जाते हो तो के कुकिंग आयल जो है पो आग पकड़ लेता है कैरोसी नायर वुड्ड जो है वो कैच नहीं करते फायर रूम टेमपरेचर पर लेकिन अगर कारोसीन आयर को थोड़ा सबी हीट किया जाए तो आग पकड़ लेता है लेकिन अगर हम वुड्ड को हीट थोड़ा सब्सक्राइब जादा भी करेंगे ना तो इतनी इसली कैच नहीं करता है इसका मतलब है कि इग्नेशन टैंपरेचर का कैरोसीन जो है उसका इसके मतलब है कि हमें स्पैशल करने के लिए करोसीन आयर तो यह यह ज़िए कि जरूरी है सबसे पहरे जुसका टैंपरेचर हो किसके एककड़ हो इंगेशन टैंपरेचर के इककड़ होना चाहिए तब ही वह क्या करेंगी बाद करेंगी यहां से हमें यह समझ जाएकिकर क् किसे इगनेशन टेंपरेचर पे डिपेंड करती है नेक्स कंडिशन के लिए भी हमें यहां पेक एक्टिविटी दीगी है आप में टू पेपर कप बनाने हैं फोल्ड करके शीटा पेपर के और एक कप में 50 ml तक क्या डालना है वाटर डालना है हीट कीचिए दोनों कप को सैप कि पेपर कप क्या होगा जल्यवट याघंटल जाट टाइम लेगा तक्रिवा बेगा जायीफ जाए तो कि ऐम पाणिशन करते हैं कि अपिछा बटोनों करते हैं को तो वाटर वाइल होना स्टार्ट हो जाएगा पेपर कप में तो क्या आप ठिंक कर सकते हो एकस्प्रीचन फिनॉमेना की एकथिए क्या हो रहा है कि जो हीट सप्लाइघ हो रही है पेपर कब को वह ट्रांस्पर हो रही इसलिए वह नहीं जला पहले पानी गर्म हो रहा है वहां पर नहीं जलेगा लेकिन इसका मतलब कि प्रेजेंस आफ वाटर में जब वाटर हो तो इगनेशन टैंपरेचर जो पेपर का है वहां तक नहीं पहुंच सकते हैं ऐसे तो आप इसली पेपर को जला देते हो लेकिन तो यहां पर रुकावड कौन थी वाटर जो उसमें डाला था वाटर जो है वह वह इगनेशन टैंपरेचर तक मतलब किसी भी सबस्टेंस के नहीं पहुंचने देता तो वह सबस्टेंस जिनका बहुत ही कम लो इगनेशन में टैंपरेचर होता है और इसली कैच कर लेते हैं पर यह के साथ ओन आ सब नहीं हम कहते हैं इंप लैमेबल सर्टेंस का इंप लाटना दो करकर रखना है यह आपको बार ने इसली तो इंप लिया यह जो न आ कर लेते हैं आर कào हो गयाका अलकॉहलों हो गया यहां पर हम थिद्टर全部 घ्रिंडिशन यहां फिर्स कंडिशन आइब आप सबस्टाइब दूसरी कंडीशन हमने यहां पर की यहां पर कि कोई भी सबस्टैंस कि तब बर्न करता है जब करीक हो करके घंजन भी स्टैंस तो इधन पर निवाट चत्रफैंस गोल्कुर्प ब्रist इस तूसी हमने बनूर्ग करता है दूर्षक में खेंसे हों कि हो Tigerbridge. तेंपरेचर होने के बावजूत वो इसली कैच कर लेते हैं फायर उन्हें बोलते हैं इंफ्लैमेबल सब्सक्राइब जैसे कि आपके डीजल हो गया पैट्रोल हो गया कैरों कि नायन हो गया सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको जो मेरी लेटेस्ट वीडियो है वो टाइम को टाइब मिलती रहे आज के लिए इतना ही थैंक्यू